नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको तुलसी माता की व्रत कथा सुना रहा हूँ। प्राचीन काल में एक लड़की का जन्म राक्षस कुल में हुआ, जिसका नाम वृंदा था। दैत्यराज कालनेमी जैसे राक्षस परिवार में पैदा होने के बाद भी वृंदा भगवान विष्णु की पूजा करती थी। जब वृंदा बड़ी हुई तो उसकी शादी जालंधर नामक दैत्य से हो गई। जालंधर काफी शक्तिशाली राक्षस था, जिसका जन्म भगवान शिव के तेज के कारण समुद्र से हुआ था। बलवान होने के कारण जलंधर को दैत्यों का राजा बनाया गया। वृंदा से शादी करने के बाद जलंधर की शक्ति और पराक्रम बढ़ता ही गया। उसे किसी भी तरह से हराना मुश्किल था। जलंधर के बढ़ते अहंकार व आतंक से सभी देवता परेशान थे। जलंधर की बढ़ती ताकत के पीछे उसकी पत्नी वृंदा की विष्णु भक्ति और सतीत्व था। होते होते जलंधर अपनी शक्ति और अहंकार में चूर होकर स्वर्ग की देवियों पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। इसी दौरान एक बार उसने माता लक्ष्मी को पाने का प्रयास किया, परंतु समुद्र से जन्म लेने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपना भाई बना लिया। फिर उसकी नज़र माता पार्वती पर गई और उन्हें पाने के लिए जलंधर ने माया जाल बनाया। अपने माया जाल से जलंधर ने शिव का रूप धारण किया और माता पार्वती के करीब जाने की कोशिश करने लगा। उसी वक्त माँ पार्वती ने उसे पहचान लिया और जब तक जलंधर कुछ समझ पाता वो अदृश्य हो गई। जलंधर के इस दुर्व्यवहार से पार्वती जी को काफ़ी गुस्सा आया और इस पूरी घटना के बारे में उन्होंने भगवान विष्णु को बताया। इधर जलंधर भगवान शिव से पार्वती जी को पाने के लिए कैलाश पर्वत पर युद्ध कर रहा था। तभी भगवान विष्णु ने जलंधर को सबक सिखाने की ठानी। सभी को पता था कि जलंधर अपनी पत्नी के पूजा पाठ और सतीत्व की वजह से ही अजय हुआ है। ऐसे में भगवान विष्णु ने जलंधर को हराने के लिए उसकी पत्नी का पतिव्रत धर्म भंग करने के लिए मायावी चाल चली। भगवान विष्णु एक साधु का रूप धारण करके वृंदा से वन में मिलने पहुंचे। उसके साथ दो मायावी राक्षस भी थे, जिन्हें देखते ही वृंदा डर गई। तभी भगवान विष्णु ने उन दोनों राक्षसों का वृंदा के सामने ही वध कर दिया। वृंदा ये देख सब समझ गई, ये कोई आम व्यक्ति नहीं है। उसी पर वृंदा ने साधु से अपने पति के बारे में पूछा। साधु बने भगवान ने अपनी माया शक्ति से दो बंदर प्रकट किए। दोनों बंदरों के हाथ में जलंधर का सिर व धड़ था। ये देखते ही वृंदा बेहोश हो गई। कुछ समय बाद होश में आने पर वो साधु से अपने पति को दोबारा जिंदा करने की प्रार्थना करने लगी। वृंदा की विनती सुन उसकी आंखों के सामने साधु ने अपनी माया से जलंधर के कटे हुए शरीर के हिस्सों को जोड़ दिया और स्वयं उस शरीर में समा गई। वृंदा को जरा सा भी अंदाजा नहीं हुआ कि उसके साथ ऐसा छल किया गया है। जलंधर का रूप धारण किए हुए विष्णु जी को वृंदा अपना पति समझकर रहने लगी। वृंदा के ऐसा करने से उसका सतीत्व भंग हो गया, जिसके बाद जलंधर कैलाश पर्वत में युद्ध हार गया।
जब वृंदा को यह सच पता चला तो उसने गुस्से में विष्णु भगवान को पत्थर बनने का श्राप दे दिया। इस घटना के बाद स्वयं वृंदा सती हो गई। जिस स्थान पर वह भस्म हुई, वहाँ तुलसी का पौधा प्रकट हुआ। विष्णु भगवान वृंदा की पति भक्ति से प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, हे वृंदा, तुम्हारी पति भक्ति देखने के बाद तुम मुझे प्रिय लगने लगी हो। अब सदैव तुम मेरे साथ तुलसी के रूप में रहोगी। तुम्हारे तुलसी रूप का जो भी व्यक्ति मेरे सालग्राम के साथ विवाह कराएगा, उसे हजार गुना यश व पुण्य प्राप्त होगा। जिस भी मनुष्य के घर तुलसी का वास होगा, उस घर में कभी भी असमय यमदूत नहीं आएंगे। आगे भगवान ने कहा, तुलसी के पौधे की पूजा करने वालों को गंगा व नर्मदा के स्नान करने का बराबर पुण्य प्राप्त होगा। संसार चाहे कोई भी मनुष्य कितना भी दुष्ट क्यों ना हो, कितने भी पाप क्यों ना किए हों, मृत्यु के दौरान उसके मुंह में तुलसी और गंगा जल अवश्य दिया जाएगा। इससे वह अपने पापों से मुक्त होकर वैकुंठ धाम जाएगा। इसके अलावा जो व्यक्ति तुलसी व आंवला के पेड़ की छाया में पितरों का श्राद्ध करेगा, उसके पितरों को मोक्ष मिलेगा। बोलो विष्णु भगवान की जय। आइए सुनते हैं सालग्राम जी की कहानी। एक दिन संवर्ग ऋषि के शिष्य संत सुतीक्ष्ण जी से ऋषि ने कहा, सालग्राम जी को गंगा जी से स्नान करा के ले आओ। तब सुतीक्ष्ण जी सालग्राम जी को झोली में रखकर चल दिए। चलते चलते उन्हें रास्ते में भूख लग गई। वह उधर उधर खाने के लिए फल ढूंढने लगा। तभी उसको गंगा किनारे एक जामुन का पेड़ नजर आया, जिस पर अनेक काले काले जामुन लगे थे। उन्होंने सोचा, जामुन कैसे तोड़ें। उन्होंने एक डंडी से तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन जामुन नहीं टूटे। तभी उन्हें सालग्राम की याद आई। उन्होंने सालग्राम को फेंका, जिससे अनेकों जामुन टूटकर गिर पड़े, लेकिन सालग्राम जी गंगा जी में चले गए। सुतीक्ष्ण जी ने पेट भर के जामुन खाए। पेट भर खाने के बाद उन्हें सालग्राम की याद आई। उन्होंने सालग्राम को ढूंढना शुरू किया, लेकिन सालग्राम जी नदी में जा चुके थे, इसलिए वह कहीं नहीं मिले। सुतीक्ष्ण जी सोचने लगे कि अब तो गुरुजी नाराज होंगे। उन्होंने दिमाग लगाया कि सालग्राम की तरह ही जामुन भी लग रहे हैं, इसलिए क्यों ना जामुन को ही सालग्राम बनाकर ले चलें। उन्होंने यही किया, वह जामुन को सालग्राम बनाकर ले गए। सुतीक्ष्ण जी सालग्राम के सिंहासन में जामुन को चंदन का टीका लगाकर रख लेते हैं और गुरुजी के आश्रम पहुंच जाते हैं। दूसरे दिन सुबह का जब संवर्ग ऋषि ने सालग्राम को निकाला और उन्हें नहलाना शुरू किया तो ऊपर का क्षेत्र हट गया और घुटली निकल आई। ऋषि ने अपने शिष्य से पूछा कि यह क्या हुआ, तो शिष्य ने कहा, पोनी पोनी चंदन, पोनी पोनी पानी, सालग्राम सड़ी गए हम का जानी। तब ऋषि जी नाराज़ हो गए और उन्होंने अपने शिष्य को आश्रम से निकाल दिया और कहा कि आश्रम तभी लौटना जब सालग्राम जी मिल जाएँ। सुतीक्ष्ण जी चले गए और उन्होंने तपस्या आरंभ कर दी। सालग्राम का जाप करते रहे। अनेकों वर्ष तक तपस्या करने के पश्चात राम लक्ष्मण सीता उनके पास आ गए और वह उन्हें लेकर अपने गुरु के पास चल दिया। रामचंद्र जी को आते हुए देख गुरु जी अति प्रसन्न हो गए और उन्होंने अपने शिष्य को क्षमा कर दिया। साक्षात भगवान को अपने सामने देखकर वह अपने शिष्य को माफ कर भाव विभोर होकर प्रभु के चरणों में गिर पड़े। बोलो सालग्राम भगवान की जय।